Welcome to Management IQ. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ब्रूडो प्लान। ये आते हैं टाइप्स ऑफ इंसेंटिव प्लान में और टाइप्स ऑफ इंसेंटिव प्लान आते हैं टाइप्स ऑफ वेजेस प्लान में। So welcome to Management IQ. So before starting our topic, first let me tell you, please subscribe and press the bell icon if you like my video. So starting up our topic, सबसे पहला क्वेश्चन ये क्या होता है ब्रूडो प्लान। सो आपको बता दें कि ये जो प्लान होता है इसमें जितना भी टाइम सेव करता है वर्कर उसको थ्री इज टू वन के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है वर्कर और फोरमैन के बीच में। ये जो इसमें मिनट कैलकुलेशन होता है कि वर्कर कितने मिनट, जो कैजुअल वर्कर होते हैं वो कितना देर इस पर काम कर रहे हैं, कितना देर अपना वर्किंग कंडीशन में काम कर रहे हैं, उनको उस उनका मिनट कैलकुलेट करने के लिए बी का यूज़ होता है। बी सिम्बोलाइज करता है normal worker working time, working minute, कि एक नॉर्मल वर्कर कितना मिनट काम कर रहा है। तो जो वर्कर होता है इसमें उसका तो जो बच रहा है टाइम सेव कर रहा है वो थ्री टू फोर वन के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है वर्कर और फोरमैन के बीच में। तो ये जो वर्कर होता है उसको कभी कभी डिससेटिस्फाइड इससे फील होता है। क्यों? क्योंकि वर्कर को लगता है कि यार मैंने अपना टाइम सेव किया है, मुझे नहीं मिल रहा है पूरा और आधा मेरे साथ और फोरमैन को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जा रहा है, तो इसलिए वर्कर थोड़ा डिससेटिस्फाइड इससे हो जाता है। नेक्स्ट आता है कि जो एक्चुअल टाइम जब एक्सीड कर जाता है, if the actual time exceed the standard time, तो वर्कर होता है उसको पेड होता है wages according to the time spend on the job. जो एक्चुअल टाइम स्पेंड एक्सीड कर जाता है स्टैंडर्ड टाइम से, जो वर्कर होता है उसको वेजेस पेड होता है time speed spend on the job के बेसिस पे। सो, जो वेजेस होता है वो टाइम बेसिस पर गारंटेड रहता है। मतलब जो वर्कर काम कम कर रहा है, स्टैंडर्ड टाइम से कम कर रहा है, उसको भी वेजेस मिलता है, but on the basis of time. So but if actual is less than standard, the difference is divided by 60 to know the number of hours saved. अगर एक्चुअल वर्क जो होता है वो स्टैंडर्ड से कम होता है तो उसको 60 से डिवाइड कर दिया जाता है, इसलिए ताकि वो जान सके कि वो कितना आवर सेव हुआ है। सो, जो three by four of the wages होता है वो स्पेंड हो जाता है, सेव्ड हो जाता है और paid to the worker and foreman of the branch. मतलब मैंने आपको पहले ही बताया कि वर्कर और फोरमैन के बीच में वो सेव किया हुआ अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। So now friends let's move on to the next topic which is the merits और एडवांटेजेस। तो इसका जो सबसे पहला मेरिट्स है फ्रेंड, वो कहता है कि ये इंडस्ट्रीज पे सूट करता है। अब वो किस टाइप के इंडस्ट्रीज पे, तो वो इंडस्ट्री पे जो आउटपुट को टाइम और मोशन स्टडी के, के साइड से चेक करते हैं। मतलब आउटपुट जो होता है उसको देखते हैं कि टाइम और मोशन स्टडी के अकॉर्डिंग कितना प्रोड्यूस हुआ है।
और जो सेकंड पॉइंट है फ्रेंड, वो कहता है कि ये भी इंडस्ट्री पे ही सूट करता है, बट उस इंडस्ट्री पे जिससे वर्कर को शिफ्ट किया जाता है इस ब्रांच से दूसरे ब्रांच पे, या आउटपुट या shifted from job to another, from one section to another, या जॉब को शिफ्ट किया जाता है या ब्रांच में शिफ्ट किया जाता है, तो उस इंडस्ट्री पे भी ये सूट करता है। So friends, now move on to the next topic which is the demerits और डिसएडवांटेजेस। तो फ्रेंड, इसका जो सबसे पहला डीमेरिट है वो कहता है कि वर्कर को ये सिस्टम समझ में नहीं आता। अब ये सिस्टम क्यों नहीं समझ में आता है? क्योंकि जो इस सिस्टम में बी का इंट्रोडक्शन हुआ है फ्रेंड, जो बी हुआ है मिनट कैलकुलेट करने के लिए, वो वर्कर को दिमाग में नहीं पल्ले पड़ता है कि ये बी क्या है, इसको कैसे कैलकुलेट करें, ये थोड़ा टफ हो जाता है वर्कर के लिए। दूसरा कहता है not easily intelligible to many worker, मतलब बहुत सारे वर्कर को इसका मतलब समझ में ही नहीं आता है कि ये है क्या। थर्ड पॉइंट कहता है require lot of cervical work, मतलब इसमें रिकॉर्ड को अच्छे से बनाने में, वेजेस और बिल्स को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। फोर्थ है, कहता है कि didn't like rewarding foreman at the cost of worker efficiency. तो जो वर्कर होते हैं उन लोगों को ये पसंद नहीं होता है कि भाई मैंने अपना टाइम सेव किया है, मैंने अपने स्टैंडर्ड टाइम से पहले जॉब कंप्लीट कर लिया, तो मेरे साथ उस फोरमैन को क्यों मिल रहा है वेजेस। तो ये चीज़ जो है ना वो वर्कर को पसंद नहीं आता है और वर्कर इससे थोड़ा सा मुचकता है, कहता है कि भाई हमको दो वेजेस, उसको क्यों दे रहे हो तुम मेरा आधा आधा नहीं, थ्री इस टू वन के रेशियो में बढ़ता है तो उसको वन भी क्यों दे रहे हो, मेरे को ही पूरा दो। So thank you for watching the video till end. If you have any query, you can ask it in the comment section and don't forget to subscribe and press the bell icon.